नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे आप सब। आज हम आपको कोरोना से संबंधित सभी बारह महत्वपूर्ण सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अब आपका प्रश्न एक है, क्या कोरोना की तीसरी लहर आएगी? आपका प्रश्न दो है, क्या मौजूदा वैक्सीन Omicron के खिलाफ कारगर है? आपका प्रश्न तीन है, भारत में इससे निपटने के लिए क्या तैयारी है? आपका प्रश्न चार है, Omicron से बचने के लिए कौन सी सब्जी खाने चाहिए? आपका प्रश्न पाँच है, Omicron variant से बचने के लिए कुछ अन्य हो बचाव। आपका प्रश्न छः है, Omicron कोरोना की पहचान कैसे होती है? आपका प्रश्न सात है, Omicron कोरोना का नया वेरिएंट क्या है? आपका प्रश्न आठ है, Omicron और डेल्टा कोरोना में अंतर क्या है? आपका प्रश्न नौ है, Omicron से बचने के लिए कौन से फल खाने चाहिए? आपका प्रश्न दस, Omicron से बचाव के लिए क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? आपका प्रश्न ग्यारह है, क्या Omicron कोरोना वेरिएंट से वैक्सीन बचा सकती है? आपका प्रश्न बारह है, Omicron variant से सतर्क रहना क्यों जरूरी है? आपका प्रश्न एक है, क्या कोरोना की तीसरी लहर आएगी? आपका उत्तर है, दक्षिण अफ्रीका के बाद नया वेरिएंट दुनिया के कई देशों तक पहुंच चुका है। इसकी बीमारी की गंभीरता भी अभी स्पष्ट नहीं है, इसलिए यह कितना खतरनाक हो सकता है यह कहना जल्दीबाजी होगी। भारत में भी इसके कुछ मरीज मिल चुके हैं। आपका प्रश्न दो है, क्या मौजूदा वैक्सीन Omicron के खिलाफ कारगर है? आपका उत्तर है, एक्सपर्ट्स का कहना है कि कोरोना महामारी को रोकने के लिए मौजूदा वैक्सीन कारगर है। Omicron स्पाइक प्रोटीन पर कहीं ज़्यादा म्यूटेट हो रहा है। ऐसे में कुछ वैज्ञानिकों का यह भी दावा है कि मौजूदा वैक्सीन शायद नए वेरिएंट पर कारगर न हो। वैक्सीन की एफिकेसी को लेकर भी अभी रिसर्च चल रहे हैं। आपका प्रश्न तीन है, भारत में इससे निपटने के लिए क्या तैयारी है? आपका उत्तर है, केंद्र सरकार नए वेरिएंट से निपटने के लिए इसकी कड़ी निगरानी कर रही है। एक रिस्क वाले देशों पर कुछ पाबंदियां लगाई गई हैं। सरकार ने इसके लिए एक दिसंबर से नई गाइडलाइन भी जारी की है, जिसमें एट रिस्क देशों से आने वाले लोगों के लिए टेस्टिंग और आइसोलेशन जरूरी कर दिया गया है। इसके साथ ही उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग भी विभिन्न राज्य सरकारें अपने स्तर पर कर रही हैं। केंद्र सरकार की विभिन्न हेल्थ बॉडी भी अपने अपने स्तर पर निगरानी कर रहे हैं।
साइंटिस्ट और मेडिकल एक्सपर्ट्स भी नए वेरिएंट को लेकर जानकारी जुटा रहे हैं। आपका प्रश्न चार है, Omicron से बचने के लिए कौन सी सब्जी खाने चाहिए? आपका उत्तर है, दरअसल कुछ सब्जियां खाने से इम्यूनिटी मजबूत हो सकती हैं, जैसे ब्रोकली में काफ़ी सारे गुण होते हैं। हरे रंग की इस सब्जी में vitamin A, vitamin C, vitamin E और फाइबर की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। ब्रोकली में एंटीऑक्सीडेंट यौगिक भी काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। अदरक में कई प्रकार के एंटीवायरल तत्व पाए जाते हैं। आपका प्रश्न चार है, Omicron से बचने के लिए कौन सी सब्जी खाने चाहिए? आपका उत्तर है, अदरक में मौजूद एक यौगिक खांसी, गले में खराश और सूजन वाली बीमारियों से निजात दिलाने में काफ़ी प्रभावी माना जाता है। पालक में विटामिन सी, कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट और बीटा कैरोटीन पाया जाता है। यह हमारे शरीर में इन्फेक्शन या संक्रमण से लड़ने की क्षमता में वृद्धि करता है। गाजर खाने से नेचुरल तरीके से इम्यूनिटी बूस्ट होती है। इसके अलावा पत्ता गोभी, बैंगन, शिमला मिर्च जैसी सब्जियां भी इम्यूनिटी बूस्ट करने में काफ़ी अहम रोल निभाते हैं। आपका प्रश्न पाँच, Omicron variant से बचने के लिए कुछ अन्य बचाव। आपका उत्तर है, आप रोज सुबह उठकर तीस मिनट योग या एक्सरसाइज कर सकते हैं ताकि आपकी बॉडी फिट एंड फाइन रहे। सर्दियों के दिनों में धूप सेकना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में आप गर्दन, पीठ, हाथ, कमर में धूप लगने दें। इससे आपके शरीर को फायदा होगा और आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। आपका प्रश्न छह है, Omicron कोरोना की पहचान कैसे होती है? आपका उत्तर है, यदि कोई व्यक्ति कोरोना के Omicron variant से संक्रमित है तो उसे लगातार थकावट महसूस हो सकती है। साउथ अफ्रीकन मेडिकल एसोसिएशन की चेयरपर्सन एंजेलिक कोएत्जी ने इन सभी लक्षणों को Omicron के संक्रमितों में पाया है। इसके अलावा कोरोना के इस बेहद संक्रामक वेरिएंट से संक्रमित व्यक्ति को बदन दर्द और अन्य कई तरह के दर्द अनुभव हो सकते हैं। Omicron variant से संक्रमित व्यक्ति सिर दर्द की शिकायत कर सकता है। यह सिर दर्द कई बार बहुत ज़्यादा तेज भी हो सकता है। आपका प्रश्न सात, Omicron कोरोना का नया वेरिएंट क्या है? आपका उत्तर है, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Omicron variant कोरोना के डेल्टा वेरिएंट से पाँच गुना ज़्यादा संक्रामक है। जिस तेजी से यह दक्षिण अफ्रीका से निकलकर दुनिया भर के अन्य देशों में फैला है, ये साफ तो नहीं हुआ कि ये कितना खतरनाक है, लेकिन अनुमान है कि ये कोरोना से ज़्यादा खतरनाक हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। दरअसल coronavirus के Omicron variant ने दुनिया भर के वैज्ञानिकों को सतर्क कर दिया है। इसे लेकर अभी कोई भी स्पष्ट जानकारी लोगों के पास नहीं है, लेकिन एक चीज़ को लेकर वैज्ञानिक आश्वस्त हैं कि इस वेरिएंट में बहुत ज़्यादा म्यूटेशन है, खास तौर से इसके स्पाइक प्रोटीन में। आपका प्रश्न आठ है, Omicron और डेल्टा कोरोना में अंतर क्या है? आपका उत्तर है, कोरोना के डेल्टा वेरिएंट के लक्षणों में स्वाद और गंध न आना भी एक लक्षण था, लेकिन Omicron variant से संक्रमित व्यक्तियों में अब तक यह लक्षण सामने नहीं आया है। कोरोना के कई वेरिएंट में संक्रमित बंदे नाक की शिकायत भी कर रहे थे, लेकिन Omicron variant से संक्रमित मरीजों में यह लक्षण भी अब तक नजर नहीं आया है। तेज बुखार या बहुत अधिक तापमान के कारण डेल्टा वेरिएंट के संक्रमित घबरा जा रहे थे, लेकिन दक्षिण अफ्रीका में Omicron variant से संक्रमितों में अब तक तेज बुखार का लक्षण भी नजर नहीं आया है। आपका प्रश्न नौ है, Omicron से बचने के लिए कौन से फल खाने चाहिए? आपका उत्तर है, जिन लोगों की इम्यूनिटी कमजोर होती है उन लोगों को Omicron variant का खतरा ज़्यादा हो सकता है, इसलिए अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप कुछ फल खा सकते हैं, जैसे स्वाद से भरपूर आम इम्यूनिटी बढ़ाने का काम भी करता है। आम में विटामिन ए भी काफ़ी पाया जाता है, जो आँखों की रोशनी के लिए अच्छा है। अमरूद विटामिन सी से भरपूर बहुत ही सस्ता और पौष्टिक फल है। अमरूद में संतरे से भी ज़्यादा विटामिन सी होता है। आपका प्रश्न नौ है, Omicron से बचने के लिए कौन से फल खाने चाहिए? आपका उत्तर है, पपीता पाचन के लिए सबसे अच्छा फल है। इसके अलावा पपीता में विटामिन सी भी काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। पपीता खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। स्ट्रॉबेरी में भी काफ़ी विटामिन सी पाया जाता है। स्ट्रॉबेरीज में एंटीऑक्सीडेंट गुण और कई दूसरे पोषक तत्व पाए जाते हैं। विटामिन सी से भरपूर एक कीवी में करीब पिचासी मिलीग्राम विटामिन सी होता है। कीवी में विटामिन के और ई भी काफ़ी मात्रा में होता है।
आपका प्रश्न दस, Omicron से बचाव के लिए क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? आपका उत्तर है Omicron कोरोना वेरिएंट से बचाव के लिए आपको पहले की तरह अभी भी सारी सावधानियां बरतनी होगी। कोई भी लक्षण दिखते ही तुरंत टेस्ट कराएं और आइसोलेट हो जाएं। सिर्फ इसी तरह ही इस संक्रमण को फैलने से रोका जा सकता है। मास्क जरूर लगाएं और सही तरीके से लगाएं। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, खान पान सही रखें और अगर आपने अब तक वैक्सीन की दोनों डोज नहीं लगवाई है तो इसे जल्द से जल्द लगवा लें। आपका प्रश्न ग्यारह है, क्या Omicron कोरोना वेरिएंट से वैक्सीन बचा सकती है? आपका उत्तर है इन्फेक्शन किसी को भी हो सकता है। यह बात गलत है कि वैक्सीन लिए हुए व्यक्ति को संक्रमण नहीं हो सकता। शरीर की इम्यूनिटी सबसे स्ट्रोंग होनी चाहिए। अगर शरीर की इम्यूनिटी स्ट्रोंग है तो वायरस आपको छू भी नहीं सकता। अगर आप पॉजिटिव हैं लेकिन आपको बुखार जैसी समस्या नहीं है तो आपको बस अपने आप को आइसोलेट करना है। इसलिए वायरस में व्यक्ति का अच्छा खान पान जरूरी है। अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रोंग है तो आपको Omicron का खतरा भी कम हो सकता है। आपका प्रश्न बारह है, Omicron variant से सतर्क रहना क्यों जरूरी है? आपका उत्तर है डब्ल्यू एच ओ ने तमाम जांच के बाद Omicron को वेरिएंट ऑफ कंसर्न कैटेगरी में रखा है, यानी यह वेरिएंट काफ़ी तेज़ी से फैलता है। यह बताना जरूरी है कि Omicron variant का म्यूटेशन, ट्रांसमिशन की गति और इम्यून सिस्टम को प्रभावित करने की क्षमता को देखकर इसे वी ओ सी कैटेगरी में रखा गया है। धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए। दोस्तों यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।